हेलो दूस्तो हैर के सब स्विलोग आज का वीडियो काफी स्पेशल रहने वाला एक नई एलेक्टरिक स्कूटर के बारे में बात करने वाले है जो की टोटली 3-in-1 होने वाली है ओला जिसे भी दिखेगी सिंपल वन जैसा भी दिखेगी एटर की 450X जैसा भी देखने को मिलने वाली है और सब सब पहले इसकी प्राइसिंग शुरू होने वाली है 85,000 रुपीज से इसके हिसाब से 200 किलोमेटर तक रेंज मिलेगी चेंड रायो मोटर भी देखने को मिलने वाली है और भी बहुत कुछ आपको डेटेल इस वीडियो में सब कुछ देने वाला जो की में फिस टाइम कफी बार शोकिस भी किया है जो कि आप स्कूरिन पर देख सकते हो और उसके बाद काफी कस्टमत लुए खर QUEया है इसा बी लिए चै avocado बहले हो इसलीए जिसलिए जिनको भी उवला जिस से भी बहुत ही ज्यादा होती है इसलिए कंपनी ने इंडिया के पार्ट जादा तर यूज़ करके कम प्राइज में ये एलेक्ट्रिक स्कूटर कस्टमर तक पहुच सेके इसके लिए इन्होंने इसको बनाया है सबसे पहले इसमें आपको तीन मॉडल देखने को मिलने वाले है स्टार्टिंग वाले मॉडल की रेंज आपको 110 किलोमेटर से शुरू होगी मीड वाले की 140 किलोमेटर की IDC रेंज देखने को मिलेगी और जो टॉप वाला होगा उसमें 200 किलोमेटर की रेंज देखने को मिलेगी हाला के कमपनी अभी काफी एक्टिव रही है सोशल मीडिया पर अभी इन्होंने N1 and N1 Pro को थोड़ा सा फीचर्स वगयरा इन्होंने अन्विल किये है बर जो टॉप वाला मॉडल रहेगा जिसमें 200 किलोमेटर की रेंज रहेगी वो सबसे हाइस्ट चलने वाला मॉडल रहने वाला है सबसे पहले दो मॉडल के बारे हम यहाँ पर बात करते है N1 and N1 Pro के बारे में दोनों में आपको रेंज और कुछ फीचर्स में डिफरेंड देखने को मिलेंगे लुक वाइज सेम ही रहेगे N1 की बात करे तो 110 किलोमेटर तक रेंज मिलेगी 60 KMPs तक स्पीड देखने को मिलेगा जिनका भी बजट कम है उनके लिए इसमें BLDC मोटर भी कमपनी प्रोवाइड कर सकती है और काफी कस्टमोर को चेंड ड्राव मोटर चाहिए होती है लॉंग लाइफ चलती है तो उनके लिए N1 Pro मॉडल रहने वाला है जिसमें 140 KMP की IDC रेंज होगी बट कमपनी टू रेंज डाइरेक्टली 132 KMP की बता रहिए स्पीड इसका 70 KMPs का रहने वाला है चेंड ड्राव मोटर देखने को मिलेगी और इस एलेक्टरिक स्कूटर में जो बैटरी रहेगी 3.5 KMP की बैटरी देखने को मिलने वाली है और कमपनी ने बजट का बहुत ही दियान रखा है दोस्तों जिनको भी 200 KMP वाला मोडल चाहिए उनका बजट ज़्यादा होगा तो वो भी आगे वाला मोडल ले सकते जनको 200 KMP तक रेंज मिलेगी 70-80 KMP का स्पीड देखने को मिलेगा और भी थोड़ी से फीचर्स इंक्रीज कर सकती है फ्रंट से अगर आप देखोगे तो सेम आपको ओला जैस आपको हेडलाइट देखने को मिलने वाला है और साइड से देखोगे तो Ather Energy की 450X Electric Scooter हाती है वेसा लुकाने वाला है या Simple One Electric Scooter जैसा लुका आपको देखने को मिलेगा बट Simple One और जो Ola Electric है उनके प्राइसिंग बहुत ही जादा होते है इसलिए काफी कस्टमर प्राइसिंग की वज़े से एफोर्ड नहीं कर पाता सुन के लिए ये बजट फ्रेंडली वाला मॉडल बेस्ट से बेस्ट हो सकता है मतलब अब सिधा सिधा बोल सकते हो सस्ता ओला या सस्ती Simple One Ather Energy की Electric Scooter वाला मॉडल इंडियन मार्केट में जल्दी देखने को मिलने वाला है पूरी तरह से completely guys इंडियन ब्रैंड है बेंगलोरु बेस्ट अ कमपनी है स्टाइलिश लुक मिल जाता है सिमलर इलेक्टरिक स्कूटर है ज्यादा बलकी भी नहीं है ज्यादा बड़ी भी नहीं है अच्छी खासे आपको देखने को मिलेगी लेकिन वो pricing के हिसाब सबको features मिलेंगे और already हमने इस पर वीडियो भी बनाया था टेजर इलेक्टरिक स्कूटर के बारे में क्योंकि at expo में showcase हुआ है तो आने वाले कुछ ही time में ये customer को काफ़ी attractive करने वाली है तो चलिए रदोस्तों भी काफ़ी बाते की हम यापर main point पर आते है pricing के बारे में और कब तक Indian market में देखने को मिलेगी और क्या आपको finally इसके लिए रुकना चाहिए वो भी हम आगे discuss करेंगे सबसे पहले pricing जो इसकी शुरू होती है 85,000 रुपीज से starting वाला model शुरू होगा जिसमें आपको एक सदस किलोमेटर की ID सिरेंज देखने को मिलने वाली है और जो highest model रहेगा वो आपको 1,10,000 से लेकर 1,15,000 रुपे तक एक शुरूम प्राइज में देखने को मिलने वाला है और सबसे पहले company का focus तो यही रहने वाला है कि हम कम से कम अच्छे price में customer तक पहुच सके इसलिए company का planning एंड जो design वगेरा है वो 3 in 1 रखा है अगर हम launching की बात करें तो already company ने काफी expo में electric scooter showcase की है और सभी customer को इसका look काफी अच्छा लगा है लेकिन और भी कुछ थोड़े थोड़े changes करके final look को next 2-3 months तक आपको unveil करने वाली है और जेली इसकी और भी detail देखने को मिलेंगी क्योंकि company जो है काफी active रह रही है जो 200 km वाला जो model रहेगा उसके लिए काफी customer excited है तो आपको क्या रखता है इस laser electric scooter के बारे में मेरे इसाब से 3-in-1 मतलब को look काफे चाहे मिलने वाला है similar electric scooter है अगर आपका budget कम है तो आप इसके लिए रुख सकते हो बट आने में थोड़ा सा time लग सकता है all over India के लिए starting में दोस्तों ये बैंगलोरी से शुरू करेंगे और वीडियो आपने यहां तक देखा है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो काफे हमारे वीवर्स सब्सक्राइब नहीं करते हैं आपके लिए हम वीडियो बनाते हैं तो चलिए यार दोस्तों मिलते हैं अभी नेक्स वीडियो में